Hello friends, आजकी सेशिन में हम दखेंगे कैसे आप Android Studio इढ़ना object क्रीएट करते हैं यानि कि आप आप जो पहला Android Studio का प्रोजेक्ट क्रीएट करेंगे प्रसेस रहे हैं कि जिसके बाद आप तक एक एक Android Studio का प्रोजेक्ट क्यों बनादे हैं ताकि आपको एक app बना सके तो जब भी आपको कोई भी app बनानी है तो उसके लिए आपको एक Android Studio का एक project create करना पड़ेगा अब मैं यहाँ पे Android Studio का project किसले बोल रहा हूं क्योंकि देखो Android के लिए आज तक several IDs रही है यानि कि पहले कि अगर मैं बात करूँ जब Android Studio नहीं था तो उसमें Eclipse ID यूज आ दी ती यानि कि वो जो project के लाएगा वो Android का Eclipse project के लाएगा अगर NetBeans की मैं बात करूँ तो NetBeans भी एक ऐसा ही ID है जिसमें आप Android के जो apps है वो create कर सकते हैं यानि एप करने के लिए आप करना पड़ेगा उसके particular Android का project create करना पड़ेगा तो उसको हम कहेंगे NetBeans Android project या Android NetBeans project वैसी बात करूँ तो Android Studio की क्योंकि commonly used है और आप जितनी भी जगा आप देखोगे तो अब Android Studio ही development के लिए यूज आता है उसका reason भी है क्योंकि आपको सारी चीज़े required रहती है Android project को create करते वक्त वह इस particular ID में आपको मिल जाए कि यह बैटर है बाकी सारे IDs थे इसलिए आप देखोगे commonly used ID जो है Android के लिए वह Android Studio हो चुकी है और Android खुद भी recommend करता है तो इसलिए इसके project को हम बोलेंगे Android Studio project तो इस project को कैसे create करना है Android Studio के अंदर वह आज की session में हम देखने वाले है पिछले session में हमने देखा कि कैसे हम Android Studio को setup करते है different OS के ओपर आज वाली class में हम देखेंगे कि setup करने के बाद में आप आपको कैसे project को create करना है और जब आप create करते हैं Android Studio के project को तो कैसे और कौन से options आपके सामने आते हैं और कौन से options कब use करना है यह कैसे identify करना पड़ेगा वो सारा कुछ आपको आज इस class के अंदर समझने को मिलेगा तो start करते हैं Android Studio, तो मैं यहाँ पर Android Studio open कर लेता हूं, तो यहाँ पर मैंने Android Studio जो है open कर रखा है, अब इस particular structure को हम समझते हैं, जो आपको right hand side में दिख रहा है, वो यहाँ पर logo आ रहा है Android Studio का, जो software का name है, तो उसका logo, जो Android Studio का logo है, वो यहाँ पर आ रहा है, तो उसका version बता रह हैंगे, जैसे अगर कोई भी नया update आता है, तो आपके पास एक option आता रहेगा, या फिर Android Studio में एक option होता है, check for updates, वहाँ से जाके भी आप अपने Android Studio को update कर सकते हो, अगर आपको up to date रहना है, इस particular Android Studio के versions के एंडर, तो यह version बता रहा है कि अभी तक जितने भी versions आया है, यह Android Studio के अंदर भी मिल जाएगा, जब हम उसको open करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा, यह version कहां दिखता है, और कहां से आप update के लिए check कर सकते हैं, by default Android खुद भी pop-ups send करता है, जब भी वो internet से connect होता है, यानि कि आप अगर जब भी अपने laptop या PC को internet provide करेंगे, और Android Studio उसमें open है तो यह automatically right hand side में एक pop-up आएगा, तो यह कहेगा कि Android Studio needs to update, requires update, new update for Android Studio, ऐसे करके आपको pop-ups लाते रहेंगे, तो वहां से भी आप update कर सकते हैं, तो आपको जो version है वो update हो जाएगा, जब भी कोई नया version Android की stream में आता है, Android Studio की stream में आगर कोई नया version आता है, तो वहां पे आपको option मिल जाएगा, वहां से आप उसको update कर सकते हैं, left hand side जो आपको यह panel दिख रहा है, जो left hand side वाला जो आपको list, यहां पे list नजर आएगी, यह किसकी list है, यह आपके Android Studio के project की list है, जैसा कि अगर आपको याद हो, तो पिछली class के अंदर मैंने क्या किया था, जब मैंने Android Studio का setup क तो मैंने आपको बताया था, कि मैंको एक नया project create करके वो जो required file से उनको भी install करना पड़ेगा, ताकि हम यह देख सके हैं, हमारा Android Studio जो है, वो ready to use हुआ के नहीं हुआ, तो उस समय मैंने project create किया था, वो ही project यह है, तो इसका मतलब क्या होता, यहां पे recent projects जो है, वो आपके show करेंगे, यानि जो सबसे most recent है, हो सबसे उपर आएगा, और जो सबसे least recent है, हो सबसे नीचे आएगा, और यहां पे almost आपके पास 30 to 40 projects की यहां पे list मिलेगी आपको, जितने भी previous 30 to 40 projects हैं, आपने जिन पे काम किया है, वो most recent की order में यहां पे आपको देख जाएंगे, linear format में तो वहां से आप इनको click करके directly भी open कर सकते हैं, यागर इनकेस आपको कोई previous project को open करना है, तो आप open में ना जाके, या कोई दूसरा option ना select करके, इन में से भी आप select करके उसको open कर सकते हैं, इसको कह सकते हैं, short cut to your previous project, तो यहां पे जो first option है, वो है आपका create new project, जैसे कि आपक इसके उपर click अगर हम करेंगे, तो हमारा नया project create होगा, ठीक है, वैसे में बात करूँ, तो कुछ अलग options भी यहां पर आपको दिख रहे हैं, तो उनके बार भी थोड़ा सा information ले लेते हैं, ठीक है, mostly cases में आपको इच उपर के तीन दिख रहे हैं, यही काम आने वाले है, ब create से एक नया project create होता है, और open से previous project created है, तो हम उसको open करते हैं, तो यही दो options उपर के बदा रहे हैं, यानि कि अगर आपको नया project create करना है, तो आप इस पर tap करेंगे, और अगर आपको पूराना कोई अपना project पड़ा है, मतलब पहले से आपने create कर रखा है, उसको अगर आपक पर यानि एंड्रोएट प्रोजेक्ट पर जाना है यानि तीसरा है गट फॉम वर्जिन कंट्रोड कहीं पी आप IT सेक्टर में जाओंगे तो क्या होता है कि हमको हमारे प्रोजेक्ट का बैक अप रखना बहुत जरूरी है रखने के लिए किया करेंगे हमारे फ्रोजेक्ट की कहीं online store करेंगे offline store करेंगे और offline और online में बैटर कौन सा रहता आपका online प्रोसेस रहता यानि कि offline में फिर भी अगर आपकी hard drive है या pen drive करप्ट हो गई तो आपका data lost हो सकता है लेकिन अगर आपने अपने project को backed up कर रहा है online तो आपका data हमेशा आपके पास available रहेगा और वो आपके लिए easy भी हो जाएगा कि अगर आपने कहीं server पर upload कर रहा है तो आप उसको कहीं से भी access कर सकते हैं आपको किसी external चीज को carry करने की जरूद नहीं जैस से internet available है वहाँ से आप उसको कहीं से भी access कर सकते हैं प्लस online में यह problem कभी भी नहीं रहेगी कि corrupt हो चुका या hardware problem आ चुकी है तो इसलिए data loss हो गया तो यह data loss होने की chances बहुत minimum है दूसरी चीज़ आते ही जो हम जो हमारा project है जो backup करके हम कहीं रखते हैं तो वह हम कहां रखे मतल project तो create हो चुका है 100mb का project for example बन चुका है आज वाले दिन में मैंने सिर्फ दो नहीं files create करी और तीन files में changes किये और उस पे जादा कुछ काम किया नहीं है वह काम जो था मेरा पूरे दिन का वह इन तीन पांच files के अंदर ही है बाकि कहीं project पे मैंने कुछ भी changes नहीं किये तो अ तो हर बार आपको 100mb की file को रोजाना upload करता रहना पड़ेगा और वहां से जो upload file इसको delete मानना पड़ेगा जैसे कि आप अपने project का अप जो latest version है वह backed up करके रखें तो गेटक के अंदर बहुत सारे आपको options मिल जाते है github हो गया bit bucket हो गया तो ऐसी जगह पे आपको क्या करन पड़ता है repository create करनी पड़ती है यानि की project create करना पड़ता है then आप क्या करेंगे दो operations होता है push and pop commonly known as जो आपके stack के अंदर भी होते है push यानि insert करना pop यानि delete करना तो push का मतलब क्या हुआ कि जबी भी आपको अपने project को कहीं पे भी store करवाना है तो आप git की help से github या bit bucket पे कह यहां पे upload करा सकते है ठीक है उसका फाइदा क्या हुआ यह तो आप normal drive पे भी कर रहे थे तो फाइदा क्या है इसका फाइदा यह है कि आप जो main चीज़ है वह यहां पे क्या करता है branches वाला concept यूज़ करता है यानि कि क्या होगा कि जैसे आपने एक नहीं file create करी या किसी particular files म अलग से मानेगा और जिन में changes नहीं हुए उनको वह कोई color नहीं देगा यानि आप प्रोजेक्ट के अंदर अगर आपने git setup कर रहा है तो यह automatically identify कर लेगा किस file में previous file से change आया है और किस कौन सी file ऐसी है जो create हुई है तो जैसे आप push करोगे अब next time तो वह file जो affect हुई है यानि VCS का फाइदा मिलता है यानि की git का यूज करने का फाइदा मिलता है और भी बहुत सारे फाइदा है git के जिसमें आपकी transparency रहती है आप पुरी टीम को अगर आप लीड करना चाहते है तो आप अपने project को backed up रखेंगे git के उपर प्लस आप पुरी team जो है आपको जिसे अगर पांच जने एक ही project पर काम कर रहे हैं तो बैटर process क्या रहेगी कि अगर आप उनको git के उपर setup करके चलते हैं तो क्या होगा कि अगर मैं यहां बैठा हूं remote location पर मेरा कोई दूसरा developer बैठा है और तीसरा developer कोई दूसरी remote location पर बैठा है तो हम आपस में अपने project को communicate करवा यहां पर delete नहीं होगा वहां पर एक copy जो है उस particular project की वह मेरे android studio पर receive हो जाएगी यानि कि वह में को मिल जाएगा वही option है यहां पर देख सकते है get from version control इसका मतलब क्या है create new project मतलब एक नया project यहां पर आपको कोई repository यानि कि आपका project created पड़ा है वहां पर पहले से project created है आप उसको open करना चाहता है यानि उसको pop करना चाहता है तो यहां पर जैसी आप get from version control पर जाएंगे तो आपको इस particular account में जिस account में वह upload हुआ था project push हुआ था उसके credentials देने पड़ेंगे तो जैसी प्रेदेंशल देंगे तो वहां पर पात पूछेगा आपसे उस particular repository का यानि उस project का वह जैसी पात आप देंगे तो पूरा का पूरा जो project है वह आपके यहां पर setup हो जाएगा यानि जिससे आपका Android Studio कोई भी project open होता है या create होता है वैसी आपका github या bit bucket से वह पूरा का पार ही है एक ही project पे वह सारे बंदे एक ही time पे काम कर रहा है remote location क्योंकि वह जो project है वह एक ही जेगा बन रहा है ठीक है और वह जो भी modules पे work कर रहा है वह इस ब्रांचे बना के उनमें upload कर देंगे इसको और डीप में हम समझेंगे आगे वाले session के अंदर जब मैं आपको बत developer जब आप किसी company में hire हो किये जाएंगे तो सबसे पहला जो आपको project दिया जाएगा तो सबसे पहला काम जो company करेगी वह आपको github या bit bucket पे setup करना सिखागी कैसे एक project को setup किया जाता है कैसे आपको at the end of the day आपको अपना पूरा जो दिन का काम है वह आपको push करके जाना होग यानि कि जो भी आप project पे work कर रहे है उसका backup हमेशा बना रहे है और जो आपके data का loss हो सकता है उसको minimize किया जा सके तो यह हमेशा company के अंदर first priority पे आपको यह चीज सिखाई जाएगी एगर आपको नहीं आती है और अगर आपको आती है तो आपको बताएंगे क्या credentials हैं इसके उपर और कैसे आप इनको कौन से project के नाम से आपको create करना repository को और कैसे अपने project को वहाँ पे push करना है फिर आते हैं प्रोफाइल और debug APK अब यह जो option है यह आता है सिर्फ और से vpk के लिए है मतलब अगर आपके पास apk files है apk मतलब क्या होता है मतलब जब भी आपको यह android का OS platform के लिए .apk installation files का extension होता है लब कि आपको android OS के ओपर कोई भी अगर application को install करना है that means क्या चाहिएगी .apk file चाहिएगी वही चीज़ के आप बात कर रहा है कि अगर आप पूरा project नहीं है फिर भी आपको अगर apk को debug करना है तो with the help of android studio वह भी possible है चीक है उसके बाद में आता ह आपके यहां पर import project यानि कि यहां पर आप bracket के अंदर option देख सकते हैं ग्रेडल एकलिप्स एक्सेक्टर मतलब जो previous जितनी भी आइडी जिनके उपर projects create किये जाते से पहले उनके कोई project अगर आपके पास है और उनको आपको android studio के अंदर open करना है तो आप open से उनको open and existing project से android का project बन रखा है तो उसको आप import करेंगे from this option यानि कि import project से वो project जो है आपके android studio में import होगा open से open नहीं होगा वो ठीक है उसके बाद में आता है import and android code sample तो बहुत सारे android की website जो developer website android की आपको बहुत सारे code samples मिल जाएंगे for practice तो आप यहां से क्लिक करके उनको import कर सकते हैं तो start करते हैं क्योंकि हम नया project करने वाले हैं तो मैं जाने वाला हूं create a new project की ओपर जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके बास की कुछ ऐसा option आएगा अब मैं आपको उताना चाहता हूं कि जैसे हमने पहले डिसकस किया था android के अंदर आप केवल mobile phones के लिए apps नहीं बनाते हैं आप जो smart watches हैं आपका tv हो गया smart tv हो गया then automobiles हो गया then android gadgets हो गया तैसे बहुत सारे platforms हैं जहां पे android के apps create की जाते हैं तो android studio ए युनिवर्सल आईडी ह और अड्शेरे टाइडी ए को एप डिए ए यानि कि अगर आपको watches के लिए अप स्मार्ट वाच के लिए बनाना है तब भी आप स्मार्ट फॉन के लिए बनाना ए तब भी यूस में हा सकती है और यूस की जाती है तो यहां पे वोई option फूशा जा रहा है क्योंकि हम यह को android का जो भी bulk part है यानि कि android की जितने भी users है वो जो bulk में जहां पर है वो है android phone या tablet के अंदर बना आप ज्यादा तर android के users कहां किस area में देखेंगे आप phone and tablet के area में देखेंगे vr os में भी आपको मिल जाएंगे लेकिन अभी कम है दीरे दीरे ये भी जो users बढ़ रहे हैं android tv जिसमें भी आपको दीरे तरी यूजर बढ़ते वे दिखेंगे लेकिन जो सबसे जादा यूजर से वह आपको phone and tablet में दिखेंगे और यह जो हमारा course भी जो है वह particularly phone के अंदर कोई app create करनी मतलब android phone या tablet के लिए अगर आपको android आप create करनी तो वह कैसे करते हैं वह अपन सिखने वाला है तो इस particular में मैं क्या करने वाला हूँ phone and tablet पे क्लिक करंगा मतलब इन tabs में मैं किस पर क्लिक करूंगा phone and tablet में आप यहां पर आसे आपको सारे options मिल जाते हैं आपको किस पर करना है phone and tablet के उपर और यहां पर बहुत तार है आपको predefined layout दिख रहे हैं अगर आप यहां देख सकते हैं तो जैसे आप powerpoint पर कोई भी presentation बनाते तो आप देखेंगे कि वहां पर by default कहीं सारी presentation की slides बनी होती default slides कहते हैं उनको ठीक है वो किसले होती बना सकते हैं वैसा ही Android Studio भी यहां पर आपको बहुत सारी slides दे रहा है slides in the sense activity जो आपकी design रहेगी मतलब कि आपकी app की screen रहने वाली है उसकी design है वो पहले से बना के आपको यहां पर option दे रहा है कि आप इन में से कोई open करना चाहते हैं यानि कि आप जो no activity यहां पर कोई भी activity नहीं है no activity है that means activity का मतलब क्या होता है जिसके मैंने आपको पहले भी बताया front end and back end combination of two things front end and back end जब जुट जाते हैं आपके java file और xml file जुट जुट जाती तो combine लिए कहलाती है activity तो जो यह चीज़ दिखा रही है यह क्या आपके सामने जो screen बता रही है जो slides है किसके लिए front end के लिए यानि कि आपको design कैसे चाहिए आपकी screen के लिए तो आप अगर एक project create करते हैं जैसे आप को हो रहा है जब आप android studio में कोई project create करते हैं तो by default एक screen का content जो है यानि कि एक screen वो जो हम android में बोलता है activity यानि कि उसका को कैसा चाहिए तो पहला जो option है वो आपको no activity का मतलब हो गया service यानि कि अगर आपको screen नहीं चाहिए जिसका कोई front end नहीं है जिसका केवल और back end है तो उसको हम कहते है service जो mostly आपके background में चलती है दो टाइप की services होती है एक होता आपका foreground एक होता background यानि कि जो आपका layout के कोई भी आप file download करते हो तो आपकी UI उसमें कोई change नहीं आता लेकिन अगर आप देखेंगे तो पीछे process चल रहा है जो आपके particular net से कोई file को download कर रहा है आपके system के अंदर जब हो complete हो जाता है तब layout में कोई changes आ सकते है लेकिन जब वो process चल रहा है तो उस process को हम कहेंगे background आपक चैक कर रहा है कि कोई notification इस particular app के लिए आया कि नहीं है जैसे ही वो execute होता है तो आपको एक pop-up दिख जाता अपनी screen के ओपर notification का आप उस पे click करते हैं और आप सिदे अपने app में चले जाते हैं तो यह सारी चीज़े क्या है background processes है तो अगर आपको कोई भी background में कोई काम कराना ह आप कहीं पर भी चले जाओ यानि कि अगर आप windows OS या कोई भी OS अगर आप यूज करते हो तो सब में दो तरह की processes होती है एक background process होती है अगर आप windows की बात करें तो windows में भी window.exe नाम का process चल रही होती है अगर आप उसको close कर देंगे तो आपका desktop या कोई भी window दिख रहा है व वो आपके Android phone में भी चलती है यानि कि Android OS में भी background processes चलती है जिसमें UI में कोई impact नहीं आता यानि कि user को कुछ में दिखता लेकिन पीछे वो process कोई भी particular इसको execute करने के लिए process background में चलती रहती है तो वो अगर आपको अपने app में करनी है जिसे कि आपको अपने app में कोई notification की service लगानी है या फिर background में download service लगानी है process करना है तो उसके लिए हम क्या कर यूज करेंगे service को यूज करेंगे then आता आपका basic activity यह आपने देखा होगा जो भी अगर आप Gmail लग आप यूज करिए अगर आपने WhatsApp यूज करिए तो इस basic activity का मतलब क्या है यहां पर यह जो आपको आपको जब भी compose या कोई भी messenger है तो उसमें आपको ऐसी activity ही मिलेगी इसको basic activity करें लेन आपका आता है bottom navigation यह bottom navigation आपने देखा हुआ Instagram के अंदर जहां पर नीचे navigation का option होता है इन सबको हम एके करके अलग-अलग modules में समझेंगे तब मैं आपको भी बता रहा हूं कि यह क्या द दिखर है उसमें पहला जो screen रहेगी वह आपकी bottom navigation रहेगा यानि कि design wise काम complete करके देगा आपको back end वाला काम करना ही पड़ेगा कि उस particular option navigation view के अंदर जो भी items आ रहे है उनके click पे आपको क्या काम करना है वो तो आपको mention code करना ही पड़ेगा लेकिन design जो है वो यह पहले से बन चुरू से स्टार्ट करेंगे तो हमेशा empty activity को select करेंगे यानि यह सारी चीज़े जो आपको यहां पर दिख रही है वो एक empty activity से भी create ही जाज़ती है कि सिर्फ और सिर्फ आपका time बचाने के लिए हम time कब बचाने के लिए जाएंगे जब हमको basic में सारा concept जो है वो clear है यानि कि मैं basic अच्छे से समझ चुका हूं में को अब from scratch android समझ में आ चुका है अब मैं android के इंदर next level पे चला गया हूं तो अब मैं अपना time बचाने के लि अगर मैं freelancing भी कर रहा हूं तो मैं उस particular time पे उसको meet कर पाऊंगा तो मैं यह चीज़े यूज करूँगा लेकिन जब मैं इसको सीख रहा हूं तो मैं यह जो shortcuts है इनको यूज नहीं करूँगा तो यह सारी चीज़ें अब आते हैं यह जो full screen activity आपके कर को splash screen बनानी है तो full screen activity यूज आती है अगर आपको कोई भी चीज पूरी आपको ना तो उपर notification बार चीए नहीं आपको टूल बार चीए सब भी हम full screen activity को यूज करते हैं splash का मतलब आपको समझ भाया जैसे कि splash का मतलब जैसे आप facebook start करते हैं तो facebook में by default आप देखेंगे जैसी आप facebook app open करते हैं तो एक blue color की full screen आएगी जिसमें बीच में आपका facebook का logo होगा और नीचे ऐसे dot load हो रहे होंगे और उसके बाद में आपका facebook app open होता है दूसरे में कहते हैं splash जो आपका starting screen होती है यानि कि welcome screen होती है तो उसे splash screen कहा जाता है वो full screen में दिखाई जाती है तो जब भी हम हमारे app के splash screen बनाएंगे यह जो option है यह आपको गूगल एड के लिए बता रहा है इंटरस्टिशियल एड यानि कि आपका full screen एड अगर आप यह activity open करते हैं तो एड का जो layout वाला काम है वो आपको by default completed मिलेगा आपको फिर भी जो back end वाला जो काम है वो आपको करना ही पड़ेगा आपकी Google Maps activity गूगल के लिए मतलब maps लगाने के लिए फिर आपको map by default चाहिए अपनी activity में तो यह layout ऐसा setup हो क्या आएगा जहां पर layout wise आपको कुछ काम नहीं करना है बैक end में फिर भी आपको उस particular Google Map को setup करने के लिए जो भी लिसनर लगाए जाते हैं वो सारे काम आपको back end में करने रहेंगे अगर आपको इन सारी चीज़ों को अगर ऐसा कुछ design है आप इन सब को बनाने की जरूत नहीं है आप इन में से कोई भी select कर सकते हैं लॉग इन स्क्रीन बनानी है आपको यह जो material detail flow है यह आपका particular tablet के लिए बनता है ठीक है अगर हम mobile की बात करें तो उसको navigation drawer के अंदर navigation drawer भी कहते हैं और side menu भी कहते हैं वही चीज़ अगर मैं tablet की बात करूँ कि टैबलेट की size बड़ी होती है प्लस tablet में क्या होता है अगर आप इसको landscape mode में open कर रहे हैं यह आपका portrait mode होता है यह आपका landscape mode होता है अगर आप landscape mode में tablet को open कर रहे हैं तो आपको more than enough space है तो उसके लि mode में क्या होगा इधर एक screen आ रही होगी और उसके कहीं पर खुलिक होने पर यहां पर उसका option उसका particular activity उसके अंदर जो screen दिखनी चाहिए उसके नहीं screen पर नहीं screen ना दिखें यहां पर क्लिक होती है यहीं पर दिख रहा है यहां पर आपको डिजाइन में भी दिख रहा है जैसी क्लिक करेंगे यह टैबलेट के अंदर जहां पर landscape mode में आपके स्पेस ज्यादा है यहां पर साइड में आ जाता है तो इस पर्टिकुलर चीज को कहते हैं master details लो ठीक है जैन आपका the settings activity जो three dots अगर आपने देखे हो तूल बार यह ओपर three dots आते हैं उनके अंदर settings आती ह तो यह वह activity by default बना के देखा आपको अंदर का काम जो है बैकेंड वाला काम जो है वो तो कुछ से करना ही पड़ेगा ठीक है तो सारी चीज़े हम पढ़ेंगे यहां पर यह जो आपकी scrolling activity आपने WhatsApp में देखा होगा WhatsApp में जब आप किसी user की screen पर जाते हैं यानि कि chat screen आती है आ आप देखेंगे user की पूरी profile picture आती है आप अगर आप उसको scroll करेंगे तो वो जो profile picture है वो collapse होके toolbar बन जाती है और जैसे आप उसको drop down करेंगे यानि कि जैसे उपर की तर स्क्रॉल करेंगे वापस extend होके क्या होगा आपकी जो toolbar है वो extend होके profile picture बन जाएगी तो इस particular चीज को ग activity चाहिए तो आप यहां से click कर सकते हैं फ्रेग्मेंट को यूज करना है तो आप यहां से click कर सकते हैं जैन नेटिव सी प्लस में सी को लाइब अगर आप को यूज करनी है वैसे तो आपको रिक्वाइट नहीं रहती है यह आपको वाच्चेज बगर में यूज मा आती हमेशा empty activity को यूज करूंगा और इन सारी चीज़ों को हम execute करें फ्रॉम दे स्क्रेट जब आपको इस चीज़े समझ मा आ जाए तो देप्स क्लियर है तब कभी अगर आपको कोई प्रोजेक्ट जो है वो कम टाइम में अगर complete करना है तब आप इनका जो यूज है वो कर सकते है जो आपका 10-15 मिनिट बचा देंगे डेजाइनिंग पार इनमें से कोई भी जो ले आउट है अगर वो आपकी डेजाइन से मैच करता है तो आप इनमें से कोई भी सेलेक्ट करके भी प्रोजेक्ट को बेल्ड करता है बट बाई डिफॉल्ट जब भी आप सीख रहे है तो आपको ऐसा नेम नहीं देना है आपको कैसा नाम देना है जो काम है उसका मतलब जो आपका प्रोजेक्ट के अंदर आप जो बनाना चाहते है उसका कोई नेम देना चाहते हो तो वो नेम आपको यहां लिखना है अब इसमें एक चीज में आपको बताता जबाओं कि ऐसा लेकिन अगर आपको रंटाइम में रंटाइम मतलब इन दो मीन वाइल जब आप प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो आप इसका नेम चेंज कर सकते हैं यह वही नेम है जब आपकी एप इंस्ट्रॉल होगी तो इस नाम से आपका आइकन के नीचे आपका जो नेम आएगा वह इस नी तो आप बाद में चेंज कर सकते हैं जैन पैकेज नेम पर आने से पहले मैं आपको बदाता हूं यह सारी चीज़ें क्या है फिर अपने पैकेज नेम को अच्छे से समझेंगे तो पहले आ जाते हैं सेव लोकेशिन पर तो यह जो पात है यह मेरा अंड्रॉल श्यूडियो एक folder बना रखा है मैंने C के अंदर Users के अंदर WS Kube Tech उसके अंदर Android Studio Projects नाम से एक folder बना रखा है और उसमें मेरे सारे projects जो हैं वहाँ पे मैं store करते हैं आपको भी कुछ ऐसा ही करना है अब आप C में ना बना है यूजर्स में ना बना है आपने कोई ड्राइव पे ड्राइव पे या कोई भी डेक्स्टॉप पे फोल्डर बना लिया आपने जैसे यहां पे आपने डेक्स्टॉप एक नया फोल्डर क्रीट किया Android Projects करके और आपक डेक्स्टॉप मिलेगा डेक्स्टॉप के अंदर आपने जो भी फोल्डर का नाम दी Android Projects करके उसको आपको Select करके OK कर देना है तो अब क्या होगा कि आपके जो प्रोजेक्ट है वो इस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर Create होते जाएगा आपको सिर्फ लास्ट में क्या करना इस फोल्डर को Get कर लेगा नहीं तो क्या होगा कि अगर आप यहां तक ही छोड़ दोगे इसको जैसे आपने फोल्डर सेलेट कर लिया Android Studio प्रजेक्ट करके तो अब क्या होगा जो आपका प्रोजेक्ट क्रियेट होगा ना वो इस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर फाइल स प्रोजेक्ट को स्टोर कर सकता हैацना उसको फैले से को फोल्डर है तो अब अपने प्रोजेक्ट को स्टोर कर सकते क्या होगा कि आपके प्रोजेक्ट थे नहीं रेंगा आपको एक ही फोल्डर में सारे जो प्रोजेक्ट हैं वो मिल जाएंगे कभी भी आपको इनकेस कोई प्रोजेक्ट को ढूंड ना है या उसको वापिस ओपन करना है तो आप इसली देख पाएंगे उसको ढूंड पाएंगे सर्च कर पाएंगे यहां पे ओप्सिन आते हैं लेंगवेज के लिए धे साफ की मैंने अपको बता है जावा भी होती और कॉटलं भी होती कि यानिकि आपकि जो भाइब लेंग्वेजिया एंड्वैड के लिए वह sizin going को मोती है लेकिन अब ही कर ते यह के रह integral लेकुर भी बाना है तो मैंने इसी कोडस के अंदर एक श्क्षान इस के सेक्षन अलग से डाला रखा है फिर finances व में उससे कोडिंग करती आपकتم और अभी के लिए हम क्या कर रहे है, जावा सेलेक्ट करें क्योंकि जावा को लैंग्वेज है for android, अगर आपको जावा अच्छी से समझ मा आ गई for android, तो आप क्वाटलेन को भी अच्छ से समझ पाएंगे और उसको execute भी कर पाएंगे, तो अभी के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर by default आपको क्वाटलेन ही दिखाएगा और आपको क्या करना है, यहाँ जावा पर क्लिक कर देना है, तो minimum SDK के अंदर यहाँ पर आपको API level दिख रही है, यानि कि यह version select करने को कह रहा है, अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, कि आप जो project create कर रहे हैं, उसमें आप minimum कौन था version डाल रहे हैं, मतलब कि यह आपका जो project है, यह इस version तक ही चलेगा, इसके बाद जितने भी version है, बनलब इसके पहले जितने भी version थे Android के, उनमें आपका project नहीं चलेगा, तो आपको यहाँ पर minimum SDK set करना पड़ेगा, depending on the feature, तो आप जो feature use करना है अपने app के अंदर, वो feature particular किस Android OS के version में आया था, तो वो आपको minimum set करना पड़ेगा, जैसे कोई particular ऐसा feature है, जो इस particular version 7 में आया, Android 7 में आया, ठीक है, तो उस particular feature को अगर आपको use करना है, तो आप क्या करेंगे, minimum SDK वो अपना यहाँ पर 7 set करेंगे, तो आपको जाना है, उसको nougat को set कर देना है, तो आप question आता है, कि जब आप basic बना रहे हैं, तो आप हमेशा यही चाहेंगे, कि आप जितने version minimum, जो minimum से minimum version है, उसको select करें, ताकि जितने भी users हैं, आप target कर पाएंगे, क्योंकि हर किसी के पास latest version नहीं होगा, या medium version नहीं होगा, किसी के पास पूराना version भी होगा, तो वो ही चीज़ है, जब भी आप कोई basic app create कर रहे हैं, यानि कि जब कोई ऐसी limitation नहीं है, कि आप कोई particular इस version का यह feature use करना है, या फिर आप basic से कोई app create कर रहे है, तो आप हमेशा क्या use करेंगे, जो भी minimum, जो सबसे minimum version हैं, उसको select करेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे मैं 4.1 को select कर रहा हूं, तो यह मैं को यहाँ पर बता रहा है, 99.8% of devices को मैं target कर रहा है, यानि all over the world, जितने भी android users हैं, अगर मैं 4.1 में अपना project को create करता हू तो वो 99.8% users को target कर पाएगा, यानि कि उन सब के fonts में चल पाएगा, इतने percent user के font में मेरा app run हो पाएगा, यानि कि install हो पाएगा, जैसे मैं इसको बढ़ाता जाओंगा, जैसे कि मैंने 8 version कर दिया हैं, यहाँ पर आप देख सकते 60.8 version आ गया, यानि कि 39.1% का जो difference है, वो यह नॉर्मल यगर आपके पास कोई ऐसा required condition ना हो, तब तक आप हमेशा क्या करेंगे, minimum version को ही select करेंगे, अब यह सब setup करने के बाद में हम वापेश आते है package name पे, तो package name क्या है, जैको package name समझने के लिए आपको यह समझना पड़ेगा, कि जब भी हम कोई project create करते हैं, तो हम final result क मतलब हम project create कर रहे हैं, उसके बाद हम क्या करेंगे, अपना जो भी coding करना है, हम coding करेंगे, उसके बाद last में हम क्या करेंगे, जब हमारा सब कुछ काम complete हो गया, उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके एक .apk file बनाएंगे, अगर .apk file नहीं बनाओंगे, तो दूसरे android phones में कैसे run होगी, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, last में आपको .apk file create करनी पड़ेगी, अब वो apk file build होगी, लेकिन users तक कैसे पहुचाओगे, तो users तक पहुचाने के लिए हम क्या करना पड़ेगा, उस file को play store पे एक app बनाके उसमें upload करनी पड़ेगी, ताकि वो play store पे और फिर आप उस app को चला पाते हैं, अगर मैं भी चाहता हूं कि मेरा project भी users install करें, उसको use करें, हमें क्या करना पड़ेगा, उसके .apk file बनानी पड़ेगी, और उसको play store पे live करना पड़ेगा, तो जब हम play store पे live करते हैं, तो हमारा जो name है, अब जो android play store है, वो कैसे play console जिस एक name ले सकते हैं, तो अगर मैं कोई calculator app बना रहा हूं, या कोई भी ऐसी app बना रहा हूं, जिसे tic-tac-to app बना रहा हूं, कुछ भी relevant app बना रहा हूं, तो उसका relevant name ही रखेंगे, अगर app के name को play console है, वो unique रखता, तो क्या होता, जिसने पहला calculator बनाया, उसका नाम तो क्या मिल social networking पे जब अपना account create करते हैं, तो वहाँ आप से profile name या username पूछता है, तो आपना name डालते हैं, तो आपना name डालते हैं, तो आपने name किया कि कुछ alpha numeric कुछ add करते हैं, कुछ date of birth add करते हैं, कुछ number add करते हैं, कुछ special characters add करते हैं, जिससे कि वो username accept हो जाए, तो वही चीज़ यह नहाँ पे भी है, अगर name के अंदर constant लग जाए, कि name जो है वो unique होना चाहिए, तो क्या होगा, कि पहला वाला name जिसने मिलिया, पहला project जो भी बनेगा, वो जो सही नाम से बनेगा, बाकि जितने भी project बनेंगे, वो उसके relevant जरूर है, लेकिन उसके name से नहीं बनबाएंगे, तो अगर में वो calculator app नेट पे अगर आप सर्च करोगे, तो सब calculator की name से इतनी सारी आपको app मिल जाएगी, ठीक है, यगर आप ऐसा कुछ constant रखते है, name के अंदर, तो क्या होगा, कि वहाँ पे जैसी आप सर्च करोगे, तो calculator के नाम से आपको एक ही app दिखेगी, बागी सारी app क जैसी को calculator लिखे, तो calculator के अंडर ही वो सब दिख जानी चाहिए, तो इसलिए Android console ने कहा, कि हम इस name में तो changes नहीं कर सकते हैं, मतलब name आप duplicate रख सकते हो, मतलब common रख सकते हो, कोई दिख्यत वाली बात नहीं है, लेकिन हम एक package name जो है, वो आपको unique रखना पड़ेगा, और package name को हम क्या करतेंगे, unique बनाएंगे, यानि कि जो यहाँ package name में लिखने वाला हूँ, वो unique होना चाहिए, मतलब आज तक कोई भी जो play store पर पड़ी है, उनके जो package name है, उससे मेरा package name match नहीं करना चाहिए, अगर match करता है, तो जब मैं अपने app को live करूँगा, मतलब जब भी particular package name है, ये आपका unique होना चाहिए, और ये dot से divide होना चाहिए, मतलब की com.something, आप com क्यों ले रहे हैं, उसका भी मैं reason बताता हूँ, अगर आप Android का project create कर रहे हैं, तो आप किसी base पे या theme पे कर रहे हैं, तो ये हम, मतलब Android मान के चलता है, कि अगर आप किसी theme पे कर रहे हैं, त ठीक है, क्योंकि domain कभी ऐसा देखाएगा, कि एक ही website के उपर, आप दो अलग-अलग URL web address पे जा रहे हैं, तो अलग-अलग website बतारे है, possible ही नहीं है, domain हमेशा unique होता है, यानि कि एक URL जो है, वो एक ही website मे ले जाएगा, अगर आपको दूसरी website मे जाना तो उसका अलग unique URL होग तो जो भी आप domain लेंगे, वो domain का उल्टा जो है, वो आप यहाँ लगा देंगे, for example, अगर मैं यह बात करूँ, मैं calculator app बना रहा हूँ, तो मैंने calculator नाम देती है, इसका कोई दिक्कत नहीं है, calculator नाम से पहले से भी projects है, पहले से भी app है, प्ले स्टोर पे, लेकिन आप फिर इसका project create कर सकते हैं, but यहाँ जो package name देंगे, वो आप com.calculator से देंगे, या कोई भी दूसरा नाम, अब आपको यह देखना है, कि com.calculator जो है, वो पहले से किसी का package name है के नहीं है, अगर यह पहले से किसी का package name है, तो यह आपको change करना पड़ेगा, उसके लिए आपको क्या name दिया है, सही है के नहीं है, तो आपको browser खोलना है, तो browser खोल लिया है, browser के अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है playstore, जो आप अभी तक phone paste open करता है, अभी मैं आपको browser पे open क्यों करवा रहा हूं, क्योंकि phone पे URL नहीं आती, तो actual में अगर आप playstore में कोई भी app क उपन करेंगे, तो उसके URL उपर आती है, उसमें ID equals उसका package name आता है, जिससे आपको यह पता से लेगा उसका package name क्या है, इसलिए हमने जो playstore है, वो यहाँ पे browser में open क्या है, यहाँ आपको बता सकूँ कि कैसे आपको पता लगेगा कि इस particular app क्या package name है, या अगर मेरा कोई package name ह पहले से किसी ने ले रखा है, आप अपना package name change करें, तो वहीं आपको बता चल जाएगा, जैन आप run time में project create करने के बाद भी अपने package name को change कर सकते, जैसे मैंने आपको name की case में बताया, वैसे package name को भी आप बाद में change कर सकते, ऐसा कुछ नहीं है Android के अंदर, यह चीज़ अगर आपको पता करना हो, जैसे कि मैं यह पर facebook open करता हूँ, तो यह facebook app है, अगर जैसी मैं इस पर click करता हूँ, तो यहाँ पर अगर आपको url अगर दिख रही है, तो url के अंदर आप देखेंगे कि id equals to com.facebook.catana, तो यह किसका package name है, facebook का package name है, ऐसे एकर मैं whatsapp की बात तो whatsapp पे click करते हैं, और यहाँ पर whatsapp का package name है, वो com.whatsapp है, that means मैं whatsapp नाम से application मना सकता हूँ, facebook नाम से application मना सकता हूँ, लेकिन इनके जो package ने, इनके package से map जो project है, वो create नहीं कर सकता है, मतलब मैं com.whatsapp यहाँ पर लिखके, उस particular package से app को create तो कर पाऊँगा, लेकिन जब live तो वो मैं को live करने नहीं देगा, तो इस चीज़ का आपको यहाँ पर भी आप check कर सकते हैं, यहाँ पर package को check करना थोड़ा सा irrelevant है, क्यों उसका reason यह है कि आप जब project को build करेंगे, तो अगर आप अच्छा project build कर रहे हैं, जिसमें modules बहुत ज़ादा है, features बहुत ज़ादा है, तो on and average आपको 20 to 30 days लग जाएंगे एक project को build करने में, complete, ठीक है, तो 30 days के बाद में जब आप app live करेंगे, और एक 30 days से पहले, project तो आप 30 दिन पहले ही create करेंगे ना, first day जब आप project को set up करेंगे, तभी आप project को create कर रहे हैं, तो उस समय आपने package name जो check किया, उस समय शाहिद हो सकता है कि वो package name ना हो, लेकिन 30 दिन बाद जब आप app को live कर रहे हो, तो उस 30 दिन के बीच में किसी ना किसी particular developer ने अपनी app को live कर दिया हो, in case, तब भी आपको change तो करना ही पड़ेगा, तो इसलिए जो process रहता ही, एकदम last में रहता है, बट हमारी कोशिश नहीं रहती है, ज जैसे कि Dave Broid कर लिया, जो भी आप अपना आगे चल के कोई भी अगर आप entrepreneurship के बारे में सोच रहे हैं, तो कोई भी आप अपनी company का नाम सोच रहे हैं, तो उस company साप domain purchase कर ले, या अगर domain नहीं purchase करना है, तब भी आप कोई ऐसा नाम रख ले, जो unique हो, और कहीं आपने देखा नहीं हो, तो वो अपनी company का मान ले के या आपकी company का नाम है, और उसी package name के under आप अपने projects को create करें, अगर वो किसी client के नहीं है, अलगर आप ये खुद के projects हैं, आप खुद उनको create कर रहे हैं, अपने लिए, as a entrepreneurship, ठीक है, अगर आप किसी client के under कर रहे है, तो client जो भी आपके बस आएगा, या company की through आएगा, तो वो अपना package name पहले से खुद decide करेगा, वो जो package name देगा, वो ही आपको place करना है, चीक है, तो वो package name unique होना चीए, वो आप में यहाँ पर डालना पड़ेगा, तो मैंने कुछ ऐसा कर लिया, com.devdroid.calculator, चीक है, यह मैं मान के चला हूँ कि मेरी company का नाम है, devroid, चीक है, तो मैंने किया, com, तीचे लगा लेगा, आगे चलके, in future मैं अपनी company का domain खरीदूगा, devroid.com, तो अभी से मैंने वो चीज कर लिए, तो यह मेरी, मेरे हिसाब से, यह जो package name है, यह अभी तक किसी का नहीं है, फिर भी अगर आपको चेक करना है, उसको copy करे, browser को open करे, यहां पे जो search है, यहां पे paste कर दे, और search करे, तो अगर आपको कोई app दिख जाती है, जैसे कि यह वाली calculator की दिख रही है, तो इसके ID जाके देखेंगे, तो यह ID मैच नहीं कर रही है, that means app तो दिखेंगे, app किस keywords आई, इस calculator के keywords आई, लेकिन exactly इनके package name से कोई नहीं है, फिर भी आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको यहां से भी confirmation ना हो, तो आप जो उपर, कोई भी app open कर देखेंगे, अपन पेस्बूक पर ही चल बहुत है, इसके अगर आपको ऊपर यह जो ID दिख रही है, तो हम clear करते हैं, और ID equals to मैं हमारा package name add करते हैं, तो य यहां पर आगया, we are sorry, the request URL was not found on the server, that means इस particular package name, यानि इस particular ID से कोई भी app अभी तक live नहीं है, यह आपका self confirmation हो गया, अब इसको आप as a package name choose कर सकते हैं, फिर भी जब इसको live करेंगे तो उससे पहले आपको फिर से एक बार prompt करना पड़ेगा, या चेक करना पड़ेगा, या फि कोई भी error नहीं आता, that means package name accept हो गया है, और आपकी app within 4-5 hours live हो जाएगा, यह सब करने के बाद मैं आपको finish पे click कर देना है, यह आपका last step था एक project को create करने का, अब यह पूरा building process होगा, और आपका project जो है, वो create हो जाएगा, जैसे यह indexing आ रहे है, scanning files to index, यह last step होता है, मतलब अब आपका project create हो चुका है, और यहां पर आप by default वो screen देखेंगी, जो हमने empty screen select करी थी, वो आप यहां देख सकते है, और उसके regarding जो भी उसका backend वाला काम है, यानि कि जो उसका logic part है, वो आपका कहा होगा, जावा वाली file के अंदर, तो यह दोनो files by default open आएगी, तो यह आपक आपका जो भी आगे का process है, जो आपको एक app के अंदर build करना है, वो इसके आगे से start होगा, चीक है, तो आज की session में हमने देखा कि कैसे android studio का project create किया जाता है, क्या options show होते हैं, कौन से options select करने पड़ते हैं, कौन से options का मतलब क्या होता है, तो यह सारी चीज़ें हमने देखी क कि जब आप android studio का project create करते हैं, तो step by step क्या process रहता है, चीक है, हम देखने वाले कि कैसे आप अपना android का project है, वो आप virtual device पर run कर सकते हैं, मतलब कि अगर आपने android project बना रखाया और अगर आपके पास android real device नहीं है, जिस पर आप चला के देख सकते हैं, तो कैसे virtual device के उपर हम उस simple सा my first step जो हमने पहले create किया था, जहां पर हमने hello world बनाया था, तो वो मने project यह open कर लिया है, अब हम क्या करने वाले है, इसको run करने वाले android virtual device पर, तो इसके लिए pre-requisite क्या है, प्री-requisite यह है कि आपके पास android virtual device पहले से created होना चाहिए, जो कि हमने पहले session में देख रखा है कि हम कैसे android virtual device create करते हैं, तो पहले आपको android virtual device create करना होगा, then हम इसको run करके देख पाएंगे, तो मैंने यहाँ पे android virtual device पहले से बना रखा है, तो यहाँ पे आप जो उपर की तरफ यह option है, run के just pass में, यहाँ पे आपको दिखता है कि आप किस device पर run करने वाले है, तो यहाँ आपको device वो select करना है, तो यहाँ पे आपके जितने भी virtual devices हैं, वो यहाँ पे दिख जाएंगे, तो उन में से आपको जो भी virtual device पे चलाना है, वो virtual device पे आपको click करना है, क्योंकि यहाँ पे एक ही virtual device है, तो हम उसी को select कर लेते हैं, अगर आपको यहाँ से नहीं select करना है, तो हमारा virtual device run के command के उपर create करेगा virtual device को और फिर उस पे हमारा android project है वो run होगा और इसमें क्या होगा इस particular command के उपर आपका virtual device run होगा जिसे कि आप देख सकते हो पहले run होगा उसके बाद में हम जब भी run पे click करेंगे मारे project के run पे तो वो project open हो जाएगा चीक है तो दोनों में से कोई भी तरीका आप choose कर सकते है तो यहाँ पे मैंने इसको run कर दिया है अब यह हमारा emulator जो है वो open हो रहा है जैसे यह open हो जाएगा तब हम इस run पे click करेंगे run app के उपर तो हमारा जो project है वो इस virtual device पे run हो जाएगा चीक है रन पे आने के लिए जो आपको play बटन दिख रहा है इस पर आने के लिए यहां से भी option आता है यहां से तो आप करी सकते हैं उपर आपको tool menu के अंदर यहां पे run option दिखेगा यहां पे run पे आप click करेंगे तो इस पे click करके भी आप run करवा सकते हैं या फिर shortcut भी यूज कर सकते हैं shortcut की क्या है शिफ्ट प्लस f10 शिफ्ट प्लस f10 भी आप प्रेस कर सकते हैं या फिर android के अंदर एक setting के अंदर आप जाके अपनी जो shortcut keys है उनको भी आप change कर सकते हैं की mapping जिसे कहते हैं उनको की map को आप change करके अपनी कोई खुद की shortcut की वहां लगा सकते हैं run के लिए आप particular कोई भी आपको command perform करवाना है इस particular android studio के अंदर तो उस particular command से भी वह execute हो जाएगा वस्ट आपको करना किया उस key mapping को change करके उस particular command के लिए आपकी key map करना पड़ेगा और फ इस पर click करेंगे तब भी रन हो जाएगा और आपकर इस पर click करेंगे तब भी रन हो जाएगा तो पहले मैं देख लेता हूं कि क्या मेरा virtual device run हो चुका है यहां आप देख सकते हैं virtual device जो है वह हमारा run हो चुका है चीक है तो अभी ready to use virtual device अब हम play पे click करेंगे तो हमने run कर द होगी indexing के अंदर वह index करेंगा कि कि इस particular index में उसको build करना है देन आपका तीसरा point है वो है installing तो वह उस particular point पे install होगा किसके उपर virtual device के उपर फाइनल जो option है वह आपका fourth option यहां जहां पर क्या होगा आपका installing जो है वह complete होके launching में चला जाएगा यानि कि अब आपकी app launching mode में आ वह हमारे emulator के अंदर store होगी देन वहां से install की जाएगी install करने के बाद में वह launch की जाएगी इन particular steps के अंदर हमारा एब एक particular android device के अंदर run होता है यह तो रही virtual device के अगर हम normal device पे इसको run करेंगे तो यही same steps follow होगे तो यहां पर मैंने आपको बता है कैसे virtual device पे run होता है तो य particular real device के उपर run होता तो यहां पे आप देख सकते हैं कि install लिखा वागया नीचे मतलब कि अब installation हो रहा है और अब launching आ चुका है जैसे launch पे click हुआ तो यहां हमारी जो app है वह इस emulator के उपर यानि कि virtual device के उपर launch हो चुकी है तो आप देखेंगे जो हमारी first app नाम से हमने जो app ब आपके से run हो जाएगा जो process है वो यह रहता है कि सबसे पहले आपका build होता है यानि की .apk बनती है तो उसके बाद में आपका indexing होती है थार्ड पार्ट में आपका installing होती है लास्ट पार्ट में launching होती है मतलब जैसे ही launching पे आ जाता है तब आपकी जो app है वो आपके emulator पे द virtual device में चला सकते हैं क्या pre-requisite होने चाहिए आपको android virtual device पे अपनी app को run करने के लिए और क्या steps होते है उसके execution में जब हमारी app build होती है तो कैसे वो build की जाती है तो कैसे install की जाती है इसके बीच में क्या process रहता है वो हमने आज ही class में देखा हम देखने वाले हैं कि कैसे आप android app को android studio project को अपने android smartphone के उपर run कर सकते है यानि कि आपको simple क्या करना होगा कि अगर आपको कभी भी debugging करना ही यानि कि आपने project तो create कर लिया अब उसको आप test करके देखेंगे तो पिछले session में हमने देखा कि कैसे हमने virtual device पे run करना होता है आज वाले session में उस debugging के लिए अगर आप virtual device पे नहीं open करना चाहते हैं अगर आपके वास android smartphone है तो हम उस real time run time android device के उपर कैसे हमारे android studio project को run कर सकते हैं तो उसके लिए सबसे पहले में project open कर लेता हूं जिससे मैं कहता हूं default project यानि कि android studio में जो default project होता है hello world project वो create कर लेता हूं तो च एक स्टार है ठीक है यह simple है क्योंकि हम यहां पर process देख रहे हैं कि process क्या होता actual में किसी भी android studio project को एक real time या run time android smartphone पे android device के उपर run करने का तो सबसे पहला step जो करना है वो आपको अपने android smartphone में करना यानि कि जिस smartphone के अदर आप अपने android app को run करना चाहते हैं उस smartphone के अंदर आप smartphone के अंदर आपको कहा जाना है आप drop down में यहां पर settings दिख जाएगी settings पर आपको क्लिक करना है जैसी आप settings में आएंगे तो आपको यहां पर search करना है developer options के लिए तो by default जब आप first time open कर रहा है यह चीज़ अगर आपने कभी भी developer options सुना नहीं या enable नहीं किया है तो आपको य Android version 8 के बाद में ऐसा हो गया कि about phone का section अलग बन जाता है और उससे पहले की बात करो तो यह चो section है वो बहार ही मिल जाता है तो आपको about phone पे click कर लेना है वहां पर जब आप click करोगे तो यहां पर आपको एक option दिखेगा software information करगे यहां पर आपको tap कर लेना है यह वैरी कर सकता है कि यह चीज़ें आपको कहा मिले depending on the brand you are using मतलब आप जो भी जैसे Samsung brand अगर use कर रहे हैं तो उसके अंदर हो सकता है कि software information कोई अलग setting के अंदर हो but related to about phone के अंदर की होगा या तो about लिखावा होगा या phone settings लिख रहा होगा या about phone लिख रहा होगा तो related to this keyword ही कहीं ना कहीं यूज़ कर रहा है मतलब अगर आपका android जो OS version है वह 8 से पहले का है तो यह चीज़ आपको बाहर ही मिल जाएगी और अगर 8 version के बाद का है या नया version है 9 या 10 या 11 version है तो यह जो setting है आपको software information के अंदर मिलेगी तो software information वाला जो menu है उसमा मैंने tap कर दिया है उसके अंदर आप पता कैसे लगेगा यह देखो आपका version यहां दिखा रहा है यह version कहलाता है यह android का version है तो यह आपको चेक कर लेना है कि अगर version आपको पहले ही पता पढ़ जाएगर यह चीज़ बाहर दिख गई यानि कि वर्जन 8 से पहले का है और अगर यह चीज़ software information के अंदर दिखती है अलब उसके tap करने पर यह menu दिखता है that means यह 8 version के बाद का version है अब आपको जो main चीज़ करनी वो यह है कि build number को डूणना है यहाँ पर आपको दिख रहा है build number इस पर several time आपको tap करना पड़ेगा यानि कि 7 times आपको tap करना पड़ेगा 4 steps away, 3 steps away, 2 steps away, 1 step away and यहाँ पर आपसे passcode मांगेगा या password की मांगेगा या pen number मांगेगा अगर आपने कुछ select कर रखा है अगर अपने phone के उपर आपने कुछ security लगा रखे तो वो चीज़ यहाँ पर आपको provide करनी पड़ेगी तो अब यहाँ लिखा रहा है developer mode has been enabled बिना developer settings on किये हम usb debugging वाला section है वो नहीं use कर पाएंगे यानि कि अगर मैं वो चीज़ नहीं कर पाऊंगा तो अगर आपने usb से connect भी कर दिया है फिर भी आप अपने android studio से उसको run नहीं करवा पाएंगे अपने android smartphone के अंदर तो इसलिए important ह हो चाता है developer options को on करना क्योंकि developer options में आपको मिलेगा usb debugging करके setting जिसको हम on करेंगे जब उसको on करेंगे उसके बाद अगर मैं अपने usb cable से android studio से connect करता हूं तो वह automatically इसको detect करेगा और उसके बाद मैं इसको run कर पाऊंगा तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पर कहीं developer option तो आपको नहीं दिखरा developer option आपको दिखेंगा main setting के अंदर तो आपको वापस पीछे आना है जैसी आप यहाँ बैक पर आओगे तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि पहले मैं को यहाँ पर इतनी setting दिख रहे थी यह end of the setting दे लहीं अब आप देखेंगे end में एक और option on हो लुका है तो यह by default on ही रहेगा ठीक है until and unless आप इसको off कर दें तो आप यह इसको on कर देना उसके बाद में आपको इन में से कोई भी चीज की जरूत नहीं है अभी के लिए अभी के लिए सिर्फ आपको USB debugging जो आपको यह option दिख रहा है यह वाली जो setting है यह आपको on कर देनी यानि कि USB debugging को जब तक आप आप नहीं करेंगे तब तक आपने फॉन को debug mode में नहीं लगा सकते for android development process यहां पर मैंने इसको on कर दिया है अब USB debugging on हो चुकी है मेरे smartphone के अंदर अब में को क्या करना है USB केबल की need है तो USB केबल आपको जरूत पड़ेगी तो USB केबल दो टाइप की मिल जाएगी आपको depending on क्या आपका फॉन कैसा टाइप को support करता है यानि कि किकर C टाइप को support करता है तो आप USB केबल जो है दूसरा ए चार्जर के साथ जो आपकी USB केबल आती है जिससे आप नॉर्मली अपने laptop से connect करते है data transfer करने के लिए तो वह USB केबल आपको चाहिएगी तो अभी मैं इसको connect कर लेता हूं USB के साथ में तो जैसे ही आप उसको USB से connect करते हैं तो यह आपको एक option पूछेगा allow or deny तो आपको महां पर क्या करते हैं allow पर tap कर देना है तो क्योंकि मेरा phone पहले से connected मतलब कि first time मेरे laptop से connect नहीं हुआ है तो यह first time जब connect होता है तब यह पूछता यह आपको तब भी चाहिएगा जब आप USB नॉर्मल वे में भी यूज़ करते हैं अगर आपको data transfer करना है तब भी option आता है allow or deny का wants to access your data ऐसा करके option आएगा वहाँ पर allow और deny एक option आएगा उसको allow पर tap कर देना क्योंकि मैं इसको बहुत बार यूज़ कर चुका हूँ पहले भी तो इस वज़े से setting नहीं आई है तो जैसे ही आप allow पर click कर देंगे first time जैसे आप USB उकने करेंगे तो जैसे ही आपने allow पर click क्या उसके बाद में एक और pop-up आपके पास आएगा जो first time आएगा ठीक है allow USB debugging यहाँ पर आपका एक key fingerprint आरहा जो आपके phone का है और नीचे आप देख पा रहे हो कि always allow from this computer अगर आप इस पर tap कर देंगे तो यानि अगर आप इस पर click कर देंगे तो check box को तो क्या होगा और उसको check कर करने के बाद में अगर आप allow पर tap कर देंगे तो तो क्या होगा कि जैसे ही आप allow पर click करेंगे next time जितनी बार भी आप USB को connect करेंगे तो आपको यह बार बार यह जो dialogue box लिख रहा है यह नहीं दिखेगा क्योंकि आपने always allow कर दिया है for this computer मतलब इस computer के लिए आपने इसको रिवोक करना है तो आप यहां पर यह देख सकते हैं रिवोक USB authorization पर click करेंगे तो यह जो always on वाला जो settings आई थी वो हट जाएगी अब always on नहीं होगा अब यह रिवोक करने के बाद आप जब वापस आप USB connect करेंगे तो यह जो dialogue box आपको वापस दिखेगा अगर आपने allow always कर र हमारा जो phone है वो connect हो चुका है तो यहां पर आप Android studio के अंदर देख सकते हैं कि running devices के अंदर जो हमारी नीचे available devices होती है यहां पर मैंने आपको बताया था कि यहां पर आपकी virtual devices आती है तो यहां पर running devices के अंदर जो हमारा USB से connected Android smartphone है उसका model link यहां पर आ गया है यह यह लाइव है मतलब की on हो चुका है अब आप direct run पे click करेंगे तो इस पर आपका app जो है run हो जाएगा ठीक है अगर आपका virtual device भी live होता है that means कि अगर virtual device मैं यहां से click करके run करता हूं तो आप क्या होगा virtual device open होगा फिर run होगा लेकिन अगर वो live है live in the sense वो open हो चुका है और फिर आप यह devices है जो available है जिन पर आप connect करके अपना Android पर वो चला सकते है तो अब भी आपको क्या करना है आपका जो भी smartphone है आपका यह model नहीं आ जागा smartphone का जो भी आप brand यूज करते हैं उसका जो भी model है उस particular phone का smartphone का वह यहां पर identify यह कर लेगा उसके बाद आपको क्या करना है इस play प होता है build करने का तो यहां पर आपकी .apk file build होती है second में क्या होता है indexing होती है कि किस particular index में उसको build किया जाएगा then third जो होता है आपका वह होता है installing तो यहां पर नीचे की साइड में आपको देखो install दिखने लग गया है ठीक है that means install हो रहा है और fourth जो आपको दिखेगा यहां यहां पर वह है आपका launching तो जैसे यह launching लिखावा आ जाएगा वैसे यहां पर आपका app show होना start हो जाएगा तो देख सकते हैं आप जैसे launching आया और launching के just बात आपको यह app run होता हो दिख गया तो यह हमारा simple सा जो हमने default project run किया वह यहां पर load हो चुक है तो इस तरह से आप adb android debug bridge यानि कि debug bridge के थ्रूँ यह काम किया जा रहा debugging जो हो रही है और दूसर प्रसेस जो मैंने आपको पिछले session में बदाया था वह था वाया virtual device यानि कि हम कोई connection करने की जरूत नहीं हम एक virtually एक ऐसा device open कर रहे है और उस पर run कर रहे हैं तो यह दो तरह के options होते हैं आपके प सकता है कि वो सारे changes जो है वो successfully execute हुए या नहीं हुए तो आज के session में हमने देखा कि कैसे आप अपने android studio project को यानि कि android app को जो आप build कर रहे हैं उसको कैसे आप अपने android smartphone के अंदर या android runtime device के अंदर चला के देख सकते हैं जिसे की real phone है क्या steps रहते हैं उनके और क्या procedure है जो आ नहीं थैंक यू हुआ